आप सभी का Tech Study ITI YouTube channel पर। ITI 2nd Year zero to hero series में आज हम फिटर ग्रुप की इंजीनियरिंग ड्राइंग करने वाले हैं। फिटर ग्रुप से यहाँ हमारा मतलब यह है, फिटर ग्रुप में फिटर ट्रेड, जितने भी और मैकेनिकल ट्रेड हैं, Turner, Machinist, Machinist grinder, motor mechanic vehicle, इन सभी ट्रेड की यहाँ पे जो ड्राइंग में क्वेश्चंस आने वाले हैं वो यहाँ पे हम करने वाले हैं। एंड ये वीडियो अगर आप देख लेते हैं, इसमें टोटल हमने आपके लिए 21 क्वेश्चन रखे हैं, सिर्फ और सिर्फ 21 क्वेश्चंस हैं। उसी में से आपको पूरे 6 क्वेश्चन मिल जाएंगे, यानी आपके 12 नंबर फ्री में, बिल्कुल फ्री में पक्के हो जाएंगे। आसानी से आप एक मिनट के अंदर 12 नंबर ले सकते हैं अपने सीबीटी एग्जाम में। तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा आप लोग, एंड चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लीजिएगा। आइए स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के क्वेश्चन एंड आंसर्स। एक एक क्वेश्चन को देखेंगे अच्छे से, एंड इसके साथ साथ आप लोग ट्रेड थ्योरी की, एम्प्लॉयबिलिटी स्किल की ऑलरेडी सब प्लेलिस्ट मौजूद है, वहां से आप लोग उसे जरूर देख लीजिएगा। फर्स्ट ईयर की zero to hero series, workshop calculation science और ड्राइंग की आज शाम को आ जाएगी चैनल पे। फर्स्ट ईयर के सभी ट्रेड के लिए रहेगी वो, एंड उसके बाहर से कुछ भी नहीं आने वाला है। पहला क्वेश्चन यहाँ पे जो बार बार पूछा भी जा रहा है इस बार भी, which nut can be operated using thumb and fingers. Thumb और फिंगर यानी अंगूठे और उंगलियों का उपयोग करके हम किस नट को संचालित कर सकते हैं? Wing nut, square nut, dome nut या लॉक नट। राइट आंसर आपका option number A, wing nut. ठीक है, विंग नट एक होता है जो आपने हेक्सा में देखा होगा, हेक्सा फ्रेम में लगा होता है ना, ब्लेड को टाइट या लूज करने के लिए, निकालने के लिए, यही होता है विंग नट। इसको हम फिंगर की सहायता से ही टाइट भी कर सकते हैं, खोल भी सकते हैं, इसमें किसी स्पैनर की जरूरत आपको नहीं पड़ती है। Next question, in this type of section one quarter of the object is removed. ये क्वेश्चन ऐसा है, थोड़ा सा ट्रिकी क्वेश्चन है, इसमें गलत भी कर रहे हैं सभी जो स्टूडेंट्स हैं। इस प्रकार के अनुभाग में एक चौथाई भाग को हटा दिया जाता है। Quarter section, half section, removed section या रिवॉल्व्ड सेक्शन। ध्यान दीजिए, वन क्वार्टर ऑब्जेक्ट हटाया जाता है हाफ सेक्शन में, ना कि क्वार्टर सेक्शन में। कई कैंडिडेट इसमें क्वार्टर सेक्शन टिक कर देते हैं। ठीक है, तो यहां पे देखिए ये हाफ सेक्शन है, वन क्वार्टर क्या किया गया, रिमूव कर दिया गया, इसी को बोलते हैं यहाँ पे हाफ सेक्शन। ठीक है, आधा अनुभाग। वीडियो को लाइक अगर आप लोग करेंगे तो सब तक ये पहुंच पाएगी, तो प्लीज़ लाइक वाला बटन प्रेस कीजिएगा, कुछ भी उसका लगेगा नहीं आपको। एंड इसके पीडीएफ के लिए आप लोग जुड़ सकते हैं टेलीग्राम चैनल पे, वहां पे हम इसका पीडीएफ बना के भी शेयर कर देंगे आपके साथ। ये क्वेश्चन डेली रिपीट हो रहा है। दिए गए रिवेट को पहचानें, ये रिवेट कौन सा है इसका आपको नाम बताना है। Flat head, counter sunk, snap head या पैन हेड। तो ये है आपका स्नैप हेड रिवेट। ठीक है, ये कौन सा हेड है, स्नैप हेड रिवेट है, इस रिवेट का नाम है। अगला क्वेश्चन है, objects that are symmetric can be shown effectively using this type of section. इस प्रकार के अनुभाग का उपयोग करके सममित वस्तुओं को प्रभावी ढंग से दिखाया जा सकता है। तो ड्राइंग में सिमेट्रिक ऑब्जेक्ट को हम कैसे दिखाएंगे, सिमेट्रिक सेक्शन से, फुल सेक्शन से, हाफ सेक्शन से या क्वार्टर सेक्शन से। ध्यान दीजिए, हाफ सेक्शन से हम सिमेट्रिक ऑब्जेक्ट को दिखा सकते हैं, आधा अनुभाग जैसा अभी पीछे आपने देखा हाफ सेक्शन से हम दिखा रहे थे। ठीक है, उसी तरह से हाफ सेक्शन से हम सिमेट्रिक ऑब्जेक्ट को भी शो कर सकते हैं। यहाँ आप देख सकते हैं इंटरनल आउटसाइड व्यू सब सिमेट्रिक ऑब्जेक्ट में यहाँ पे क्या करते हैं, क्वार्टर पार्ट काटा और ये आपका हाफ सेक्शन व्यू में सब कुछ दिख गया। अगला क्वेश्चन है which material pipe is used for drainage pipeline. जल निकासी पाइपलाइन के लिए किस सामग्री का उपयोग किया जाता है? PVC pipe, brass pipe, steel pipe या जीआई पाइप। राइट आंसर आपका PVC pipe, option number A. अगला क्वेश्चन है the thread angle of BSW screw threads are. BSW screw threads के लिए थ्रेड एंगल क्या है? तो बीएसडब्ल्यू स्क्रू थ्रेड के लिए थ्रेड एंगल होता है आपका 55 डिग्री। याद रख लीजिए बीएसडब्ल्यू के लिए आपका 55 डिग्री, बीएसपी के लिए आपका 55 डिग्री और मीट्रिक थ्रेड के लिए आपका 60 डिग्री एंगल होता है। ठीक है, तो बीएसडब्ल्यू का कितना हो गया 55 डिग्री। अगला क्वेश्चन है which one of the following accommodates four pipes in a pipe fitting. निम्नलिखित में से कौन सा एक पाइप फिटिंग में चार पाइपों को समायोजित करता है? ध्यान दीजिए एक पाइप फिटिंग में, अब एक पाइप फिटिंग में अगर आपको चार पाइप समायोजित करने हैं तो कुछ इस तरह का आपका पाइप फिटिंग होगा, मतलब इसमें चारों तरफ इस तरह कनेक्शन बने होने चाहिए। इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, क्रॉस। एल्बो क्या होता है, इस तरह 90 डिग्री पे। यूनियन क्या होता है, सीधा सीधा जोड़ता है। टी में आपका क्या होता है, तीन ब्रांच बन जाती हैं। क्रॉस में आपके ऐसे चार ब्रांच बन जाती हैं। तो राइट आंसर आपका क्या हो गया, क्रॉस। ठीक है, क्रॉस फिटिंग में आप चार पाइपों को एक साथ एकोमोडेट कर सकते हैं, समायोजित कर सकते हैं, लगा सकते हैं। नेक्स्ट है very important question, nuts and bolts are. Nut and bolts are, तो नट और बोल्ट क्या होते हैं? देखिए ज्वाइंट तीन प्रकार के होते हैं। एक होता है आपका अस्थाई, एक होता है आपका अस्थाई और एक होता है आपका अर्धस्थाई। ठीक है, तो अस्थाई ज्वाइंट होता है जिनको एक बार हमने जोड़ दिया तो अब उसको अगर हमें खोलना हो तो उनको काटना या तोड़ना पड़ेगा, जैसे वेल्डिंग ज्वाइंट। अस्थाई ज्वाइंट वो होते हैं जिनको हम जोड़ लें, अगर दोबारा खोलना चाहें तो खोल दें, फिर से बांधना चाहें फिर से बांध दें, जैसे nut and bolt. Nut bolt खोलते हो कोई चीज़ डैमेज नहीं होता, नट ना बोल्ट ना आपका पार्ट, और दोबारा आप जोड़ लेते हो। अर्धस्थाई वो होता है जिसमें जो जोड़ने वाला भाग है जैसे रिवेट, वो कट जाता है लेकिन सीट आपकी सुरक्षित रहती, दूसरी रिवेट से आप उसको जोड़ सकते हैं, तो उसको बोलते हैं अर्धस्थाई। तो नट एंड बोल्ट क्या हुआ आपका, टेम्प्रोरी फास्टनिंग हुआ, अस्थाई बंधन हुआ, जब चाहो आप इनको जोड़ो, जब चाहो आप इनको खोलो, फिर से जोड़ो। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा। The head for boiler application shown in the figure given below. ये बॉयलर हेड रिवेट है एक तरह का, ठीक है, तो इस हेड को क्या बोलते हैं वो बताना है। बॉयलर्स में यूज होता है, हाई प्रेशर जो बॉयलर्स होते हैं ना पावर जनरेशन के लिए टर्म, तो उसमें यूज करते हैं। इसको एक्चुअल में बोलते हैं स्टीपल। क्या बोलते हैं? स्टीपल हेड रिवेट बोलते हैं। राइट आंसर आपका steeple head rivet. Riveted joint is a, देखिए आ ही गया, रिवेटेड जॉइंट आपका क्या है, सेमी परमानेंट, अर्ध अस्थाई जॉइंट है। Nut bolt perma sorry temporary, rivet semi permanent अर्ध अस्थाई, और वेल्डिंग आपका परमानेंट जॉइंट। ठीक है, तो रिवेट्स क्या हो गए आपके, सेमी परमानेंट जॉइंट यानी अर्ध अस्थाई जॉइंट हो गए।
अगला क्वेश्चन है G M A W stands for. अब GMAW का मतलब क्या होता है? तो GMAW welding का एक टर्म है जिसे हम लोग बोलते हैं गैस मेटल आर्क वेल्डिंग। क्या बोलते हैं? Gas metal arc welding. इसी को मिग वेल्डिंग भी कहते हैं, मेटल इनर्ट गैस वेल्डिंग कहते हैं बेसिकली, ठीक है। तो ये हो गया आपका GMAW। इसी यहाँ अगर GTAW आता तो गैस टंगस्टन आर्क वेल्डिंग होता, ठीक है। तो GMAW का फुल फॉर्म हो गया gas metal arc welding. Next CPRF का फुल फॉर्म पूछा जा रहा है। CPRF stands for, तो CPRF का मतलब होता है combined pile raft foundation. Combined pile raft foundation याद कर लीजिए आप लोग। अगला क्वेश्चन है this type of section is limited by a break line. इस प्रकार के अनुभाग को एक ब्रेक लाइन द्वारा दर्शाया जाता है या सीमित किया जाता है। तो ब्रेक लाइन द्वारा हम ब्रोकन आउट सेक्शन को दर्शाते हैं। टूटे हुए जो भाग होते हैं किसी ड्राइंग में, यानी काटे हुए या टूटे हुए भाग, उन्हें हम यहाँ पे ब्रोकन आउट सेक्शन जो है लिमिटेड यहाँ पे ब्रेक लाइन के थ्रू क्या करते हैं, दर्शाते हैं। ब्रेक लाइन मतलब क्या होती है? ब्रेक लाइन टूटी हुई लाइन रहे, कंटिन्यूअस लाइन नहीं रहेगी। अगला क्वेश्चन है the thread angle of metric thread is. अब मैट्रिक थ्रेड का एंगल कितना होता है? हमने आपको बताया मैट्रिक थ्रेड होती है 60 डिग्री। कितना होगा एंगल मैट्रिक थ्रेड का? 60 डिग्री होगा। राइट आंसर हो गया आपका option number D. Which symbol is used for butt joint. यहाँ पे बट जॉइंट, बट जॉइंट का मतलब होता है आमने सामने किसी चीज को रख के जोड़ना, टक्कर जॉइंट या बट जॉइंट। तो आमने सामने रख के यहाँ पे जोड़ा गया है, सिंगल वी बट जॉइंट दिख रहा है आपको, तो ये हो गया आपका बट जॉइंट। अब बाकी जॉइंट यहाँ पे कौन कौन से हैं? ये आपका क्या है? कॉर्नर जॉइंट है, ठीक है, फिलेट वेल्ड। ये आपका क्या है? टी जॉइंट है, ठीक। अगला क्वेश्चन है how many type of foundation are there based on depth. तो डेप्थ के बेस पे दो ही तरह के फाउंडेशन होते हैं, गहरे या नैरो आप कह सकते हैं कि छिछले टाइप के, मतलब कम गहरे, ठीक है। एक डीप फाउंडेशन होता है, एक शैलो फाउंडेशन होता है, ठीक है। तो दो तरह के होते हैं आपके नींव के आधार पे, गहराई के आधार पे नींव यानी फाउंडेशन। अगला क्वेश्चन है the rivet head for a general purpose shown in the figure is. अब ये रिवेट हेड आपको बताना है कौन सा है, फ्लैट तो नहीं है, काउंटर संक है, स्नैप है या पैन है। तो ये काउंटर संक रिवेट है। क्या है? काउंटर संक रिवेट हेड है। क्वेश्चन नंबर 18 है rivets are generally specified by. Rivets को जनरली स्पेसिफाई किया जाता है, तो रिवेट को जनरली हम लोग स्पेसिफाई करते हैं उसके नॉमिनल डायमीटर से। किससे? इस तरह का मान लो यहाँ पे रिवेट ऐसा बना हुआ है, तो इसका जो नॉमिनल डायमीटर होगा ना, ये वाला, इसी से हम रिवेट को क्लासीफाई करते हैं, स्पेसिफाई करते हैं, ठीक है। राइट आंसर हो गया आपका option number C, nominal diameter. 19 number question है लॉकनट और check nut is chamfered on. Lock nut या चेक नट को कहां पे चैम्फर किया होता है? Upper side, lower side, non side या बोथ साइड। तो ध्यान दीजिए यहां पे राइट आंसर आपका बोथ साइड, यानी दोनों तरफ उसको चैम्फर किया गया रहता है लॉक नट या चेक नट को।
अगला क्वेश्चन है the included angle of pipe thread is around. Pipe thread का सम्मिलित कोण लगभग कितना होता है? 75, 55, 15 या 10 डिग्री। तो राइट आंसर आपका 55 डिग्री। पाइप थ्रेड का एंगल कितना होता है? 55 डिग्री होता है। लास्ट क्वेश्चन है which of the following is not a main part of rivet. निम्नलिखित में से कौन सा रिवेट का मुख्य भाग नहीं है? सैंक, पॉइंट, हेड या टेल। तो राइट आंसर आपका पॉइंट। जो पॉइंट है रिवेट का पार्ट नहीं होता है, ये आपका टेल होता है, ये सैंक होता है और ये हेड होता है। ध्यान रखिए, यही थे आपके टोटल यहाँ पे 21 क्वेश्चंस। इन्हीं से आपको 6 क्वेश्चन आपके एग्जाम में मिलने वाले हैं, चाहे आप फिटर ट्रेड से हो, मोटर मैकेनिक व्हीकल से हो, Turner से हो, Machinist से हो, Machinist ग्राइंडर से हो, ठीक है, M M T M second year हो, टूल एंड डाई, किसी भी आप सेकेंड ईयर ट्रेड में अगर हैं मैकेनिकल ग्रुप के, तो आपको ये क्वेश्चन ड्राइंग में मिलने वाले हैं। Thank you very much. उम्मीद करते हैं वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। कमेंट करके जरूर बताइएगा कि कैसा जा रहा है आपका एग्जाम। मिलते हैं अगली अपडेट के साथ अगले वीडियो में। ख्याल रखिएगा अपना।